इस वीडियो में हम समझेंगे unit number one stress an introduction. इसके अंदर में सबसे पहले हम स्ट्रेस का कॉन्सेप्ट समझेंगे, देन नेचर जिसके अंदर में हम टाइप समझेंगे स्ट्रेस के, उसके बाद symptoms, then sources of stress and measurement of stress. ये सभी चीज़ें हम इस चैप्टर के अंदर में वन बाय वन कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन के साथ। देखिए यहाँ पे तीन लोगों की स्टोरी बताई गई है। ये तीनों लोग कौन-कौन है? एक नीरव है, समीना और तीसरा है रवि। ये तीनों अपने जीवन में अलग-अलग टाइप का स्ट्रेस महसूस करते हैं, ठीक है, अलग-अलग वजह से। तो जो नीरव है ये काफ़ी इंटेलिजेंट बच्चा होता है और ये एमबीए किया होता है। वो ये जो नीरव है ये अपने इंस्टीट्यूशन में टॉप करता है और उसको एक अच्छा जॉब मिल जाता है एज अ मैनेजर एक मल्टीनेशनल कंपनी में। नीरव जो है ये काफ़ी एक्साइट होता है अपने जॉब को लेके और ये अपना जॉब शुरू कर देता है। फिर उसके बाद इसके जो पेरेंट्स और ये फ्रेंड्स है ये कुछ नोटिस करना शुरू कर देते हैं नीरव के बिहेवियर में। तो जो नीरव है ये काफ़ी काफ़ी इरिटेट हो जाता है, एंग्री हो जाता है और ये बहुत कम बात करता है किसी के साथ भी, और ये बहुत कम खाना खाता है, साथ ही साथ बहुत कम सोना शुरू कर देता है जब से वो अपना जॉब शुरू कर देता है। तो इसके जो कलीग्स है ये नोटिस करते हैं कि उसके बिहेवियर में काफ़ी चेंज हो गया, ठीक है, because of, because of, because of his job, उसके जॉब के वजह से उसके, उसके जीवन में काफ़ी सारा चेंज हो गया और इससे उसके परफॉर्मेंस, जो काम का परफॉर्मेंस है उस, उसके ऊपर भी अफेक्ट शुरू हो गया। तो ये था नीरव के बारे में। अब बात करेंगे समीना। समीना सबसे बड़ी लड़की होती है अपने फैमिली में और ये काफ़ी ब्राइट स्टूडेंट होती है। उसको डॉक्टर बनना होता है आगे चल के, लेकिन जब उसकी मदर बीमार पड़ जाती है तो उसको समा, समी, समायना को अपने पेरेंट्स जो उसके मेनली जो उनकी मदर है वो बीमार होती है और इसके वजह से उसको समायना को अपने पेरेंट्स मतलब मदर और जो तीन छोटे भाई है उनको संभालना होता है। अब जब उसकी मदर की डेथ हो जाती है समायना के, तो समायना, समायना जो है पहले जैसी नहीं रहती है, वो भी काफ़ी बीमार पड़ना शुरू हो जाती है। तो डॉक्टर को समझ में नहीं आता है जो भी उसका साइकोलॉजिकल रीज़न है बीमार होने का, और अपन उसका जो स्टडी के प्रति जो इंटरेस्ट है वो भी वो खो देती है और ये एग्ज़ाम के लिए भी अपीयर नहीं हो पाती है। इस तरह से ये समायना का एक साइकोलॉजिकल मतलब प्रॉब्लम था। अब रवि, रवि जो है ये ये आशा रखता है अपने परफॉर्मेंस अप्राइजल के बेस पे प्रमोशन का टू द सीनियर मैनेजर, लेकिन ये एक्चुअली प्रमोशन के लिए काफ़ी डिजर्व भी रखता है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्किंग था। तो जब उसको पता चलता है उस उसके डिपार्टमेंट के द्वारा, जब उसका डिपार्टमेंट अनाउंस करता है प्रमोशन का न्यूज़, तो वो शॉक हो जाता है क्योंकि उसके अंदर में उसका नाम नहीं होता है, वो प्रमोटेड नहीं होता है, जिसके वजह से वो फ्रस्ट्रेट हो जाता है और आगे चल के वो काफ़ी ज़्यादा उसके काम में भी काम में भी परफॉर्मेंस बहुत लो हो जाता है क्योंकि वो बहुत कम इंटरेस्ट देना शुरू कर देता है, जिससे उसकी प्रोडक्टिविटी डिक्लाइन होना शुरू हो जाती है। तो ये जो फ्रस्ट्रेशन एक्सपीरियंस करता है रवि, तो इसके वजह से उसके फैमिली रिलेशन में भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें शुरू हो जाती है। वो अपने स्पाउस के साथ लड़ाई झगड़ा शुरू कर देता है। इस तरह से उसका जो जीवन है, मतलब मेनली जो रवि है, रवि साइकोलॉजिकली पूरी तरह से टूट जाता है। तो जो हमने तीन एग्जाम्पल देखा है, नीरव, उसके बाद समायना और रवि का, इन तीनों के जीवन में अलग-अलग प्रॉब्लम थे जिसके वजह से तीनों, तीनों साइकोलॉजिकली ब्रेकडाउन हो गए थे। तो जो नीरव, नीरव में, नीरव के पास जॉब का प्रेशर था जिसके वजह से उसका जो बिहेवियर है वो चेंज हो गया था। देन जो समायना है, इसके पेरेंट्स बीमार होने के वजह से आगे चल के उसके जो, जो सबलिंग्स थे तीनों, उनका ख्याल रखना और ख़ुद फिर बीमार हो जाना, ये उसके जीवन के प्रॉब्लम थे। रवि के जीवन में क्या था, रवि एक्चुअली ये भी साइकोलॉजिकली टूट चुका था क्योंकि ये आशा रखा था कि प्रमोशन मेरा होगा, लेकिन इसका प्रमोशन नहीं होता है, जिसके वजह से ये साइकोलॉजिकली डिस्ट्रेस हो जाता है। तो ये जो तीनों एग्जाम्पल है ये क्या बताते हैं हमें, ये ये बताते हैं कि जो अलग-अलग लोग हैं उनके अलग-अलग रीज़न हो सकते हैं उसके स्ट्रेस के, और साथ ही साथ सिम्टम्स भी अलग हो सकते हैं according to the stress of the individual. तो एक तो अलग-अलग प्रॉब्लम हो सकते हैं और दूसरी चीज़ ये कि प्रॉब्लम के साथ-साथ अलग-अलग तरीके भी हो सकते हैं, मतलब जो हमें जो स्ट्रेस दिखाई देता है उसके सिम्टम्स भी अलग-अलग हो सकते हैं, इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल ये वैरी करता है। तो इससे हम क्लियरली बता सकते हैं कि स्ट्रेस जो है ये जो स्ट्रेस जो है ये अलग-अलग मतलब लोगों को अलग-अलग तरीके से अफेक्ट करता है, इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल ये डिपेंड करता है। तो इससे एक्चुअली क्या होता है, प्रोडक्टिविटी डिक्रीज भी हो जाती है, निगेटिव इम्पैक्ट होता है लोगों के ऊपर में, देन साथ ही साथ जो उनके इम्पोर्टेंट जो भी रिलेटिव्स है, जैसे कि पेरेंट्स, स्पाउस, चिल्ड्रन, फ्रेंड्स, जो भी कलीग्स है, इसके ऊपर में काफ़ी निगेटिव इम्पैक्ट हो जाता है जब भी वो स्ट्रेस में रहते हैं। तो स्ट्रेस क्या है, निगेटिव इम्पैक्ट करता है psychological and psychological wellbeing of the person and उनकी जो भी ज़रूरत है उनको डील करने के लिए। तो इस तरह से स्ट्रेस मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि अगर हम स्ट्रेस मैनेजमेंट को समझेंगे, उसका नेचर समझेंगे, उसके सिम्टम्स, सोर्स, तो इससे क्या हो जाएगा, इससे जो जीवन है, जीवन के अंदर के जो प्रॉब्लम है उसको आराम से डील किया जा सकता है। तो इसीलिए हम इस यूनिट के अंदर में हम एक तो स्ट्रेस क्या होता है इसका कॉन्सेप्ट जानेंगे, उसके बाद हम फोकस करेंगे सिम्टम्स किस तरह के हो सकते हैं, क्या-क्या सोर्स हो सकते हैं स्ट्रेस के, तो और स्ट्रेस को किस तरह से मेज़र किया जा सकता है, ये सभी चीज़ें हम इस चैप्टर के अंदर में वन बाय वन कवर करेंगे। तो ये था तीन लोगों की कहानी, किस तरह से ये जो तीनों नीरव, समायना और रवि अपने जीवन में अलग-अलग प्रॉब्लम को लेके काफ़ी ज़्यादा साइकोलॉजिकल स्ट्रेस में होते हैं। अब हम समझेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रेस। देखिए, स्ट्रेस को हमने बहुत अच्छे से समझा है, हमने एग्जाम्पल देखा है ऊपर में, तो जिससे कि हमें समझ में आया कि स्ट्रेस होता क्या है। तो इस यूनिट के अंदर में हम मेनली डिस्कस करेंगे कि इसका कॉन्सेप्ट क्या है स्ट्रेस का, इसका नेचर क्या है, जिससे कि हमें एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सके इस शब्द के बारे में, ठीक है, इस स्ट्रेस के बारे में। तो ये जो स्ट्रेस शब्द है ये लिया गया है स्ट्रिंजर से। ये एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है तंग करना, टू ड्रॉ टाइट, ओके। तो आज के समय में हम इसको कॉमनली यूज करते हैं, जैसे कि हमारे स्कूल में, वर्क प्लेस में, डे टू डे जो भी लाइफ की एक्टिविटी होती है वहाँ पे हम इसको अक्सर यूज़ करते हैं। और हम अक्सर लोगों को भी अपने जीवन में बोलते हुए सुनते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस को एक्सपीरियंस कर रहे हैं। साथ ही साथ हम खुद भी बोलते हैं अक्सर कि हम अपने जीवन में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस को महसूस कर रहे हैं। तो स्ट्रेस का जो ओरिजिन है वो कहाँ से हुआ है? इसका ओरिजिन हुआ है फिजिकल साइंस से। तो ये ड्यूरिंग सेवनटीन सेंचुरी स्ट्रेस को मेनली डिनोट किया जाता था जो भी इंडिविजुअल के जीवन में जो भी कठिनाइयाँ वो एक्सपीरियंस करता है, इंडिविजुअल के जीवन में जो भी वो कठिनाइयाँ एक्सपीरियंस करता है उसी को स्ट्रेस बोला गया है सेवनटीन सेंचुरी में। फिर एटीन सेंचुरी में इसको डिनोट किया गया है प्रेशर के साथ, स्ट्रेन के साथ, फोर्स के साथ। तो इस तरह से जो स्ट्रेस है ये मेनली फोकस किस ऊपर, किसके ऊपर करता है? External stimulus. एक्सटर्नल स्टिमुलस का मतलब ये होता है जो भी बाहरी, ठीक है, जो भी बाहरी उत्तेजना होती है उसी को उसी को स्ट्रेस बोला गया है। तो उसके बाद कैनन ने इसका एक्सपीरियंस किया, इसकी स्टडी किया और इन्होंने ये देखा कि स्ट्रेस क्या है, mainly fight and flight reaction है, फाइट करना और भाग जाना, ठीक है, तो इसका रिएक्शन है। तो इन्होंने मेनली फोकस किया कि किस तरह से स्ट्रेस जो है एनिमल साथ ही साथ ह्यूमन बीइंग के ऊपर में इफेक्ट करता है। देन इन्होंने ये भी ऑब्जर्व किया कि फिजियोलॉजिकल जो चेंज होता है वो इंडिविजुअल के ऊपर में होता है, जो कि अक्सर दिखाई देता है जब भी वो स्ट्रेस में रहता है। तो अलग-अलग स्कॉलर ने इसकी अलग-अलग डेफिनेशन दी है, तो इसमें हम वन बाय वन देखते हैं। देखिए हंस सेलिर ने क्या बोला है स्ट्रेस के बारे में, इन्होंने ये बताया कि ये एक बॉडी का रिस्पॉन्स है, जिस जो रिस्पॉन्स मेनली बॉडी से मांगा गया है। तो और ये रिस्पॉन्स किस तरह का है, नॉन स्पेसिफिक है, तो इसी को मेनली स्ट्रेस बोला गया है। स्ट्रेस क्या होता है, हंस साइल के अनुसार इन्होंने ये बताया कि स्ट्रेस क्या है, ये एक बॉडी का रिस्पॉन्स है जो कि बॉडी से मांगा गया है, लेकिन वो जो रिस्पॉन्स है वो कोई स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है, इसी को इन्होंने स्ट्रेस बोला गया है। तो स्ट्रेस क्या है, मेनली स्ट्रेस इन्होंने बॉडी के ऊपर बताया, ठीक है, हंस साइल ने। फिर श्रेपर ने इसको माइंड के ऊपर बताया कि जो भी माइंड एंड बॉडी जो भी रिस्पॉन्स करती है, जो उससे मांगा गया है माइंड और बॉडी से, उसको क्या बोला गया है, स्ट्रेस बोला गया है, ठीक है। तो इस तरह से दोनों ने अपनी अलग-अलग डेफिनेशन दिया है। तो ये देखिए, ये अलग-अलग स्कॉलर ने इसकी अलग-अलग डेफिनेशन दिया है। तो जो दोनों डेफिनेशन हम मेनली देखते हैं, ठीक है, ये ऊपर में जो भी हम अभी ये जो डेफिनेशन देखे ये वेस्टर्न पर्सपेक्टिव से दिया गया है। फिर ईस्टर्न पर्सपेक्टिव में क्या बोला गया है, इसको इनर पीस बोला गया है। जो भी इनर पीस में जो भी अब्सेंसी आती है उसी को स्ट्रेस बोला गया है ईस्टर्न पर्सपेक्टिव के अनुसार में। तो जिस तरह से हम स्ट्रेस को मैनेज करते हैं, ठीक है, उससे क्या हो जाएगा कि हमारा जो इनर पीस है उसको अचीव किया जाएगा। तो जो स्ट्रेस है, स्ट्रेस के अलग-अलग कारण हो सकते हैं, ठीक है, ये सभी कारण है जो हम इस ब्लॉक डायग्राम के जरिए समझते हैं, जिसको स्ट्रेसर बोला गया है। स्ट्रेसर क्या है मेनली कि जो स्ट्रेस उत्पन्न होता है उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो एक तो रिस्पॉन्सिबिलिटी हो सकती है, साथ ही साथ इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, दो व्यक्तियों के बीच में जो झगड़ा होता है, कॉन्फ्लिक्ट होता है, वो भी हो सकता है स्ट्रेस का कारण। जो भी स्कूल वर्क इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो भी एक्टिविटी होती है उससे रिलेटेड स्ट्रेस हो सकता है, इमोशनल लेबर से रिलेटेड हो सकता है, लाइफ के जो भी इवेंट्स होते हैं वो भी कारण हो सकता है स्ट्रेस का, फिजिकल कंडीशन जिसके वजह से स्ट्रेस हो सकता है, या जो भी रोल होता है स्ट्रेसर्स के उसके वजह से भी। तो ये सभी क्या है मेनली कारण है जिसके वजह से स्ट्रेस होता है। तो हमने क्या देखा इसमें, सबसे पहले तो स्ट्रेस होता क्या है। स्ट्रेस क्या होता है, जो भी बॉडी के ऊपर में जो भी बॉडी से रिस्पॉन्स मांगा जाता है, और वो जो रिस्पॉन्स है वो कोई स्पेसिफिक नहीं है कि इतना हमें रिस्पॉन्स चाहिए, तो वो नॉन स्पेसिफिक है, जिसके वजह से बॉडी के ऊपर में एक स्ट्रेस पैदा हो जाता है कि कितना मैं रिस्पॉन्स दूँ, दैट्स इट। तो ये है क्या मेनली स्ट्रेस है। और इसके कारण क्या है स्ट्रेस के, ये सभी इसके कारण है। हमने स्ट्रेस दोनों तरीके दोनों तरीके से समझा है, एक तो बॉडी के ऊपर में, साथ ही साथ माइंड के ऊपर में भी। तो बॉडी और माइंड का जो रिस्पॉन्स होता है, जो उससे मांगा गया response, that is mainly the stress. अब हम समझेंगे नेचर ऑफ स्ट्रेस। देखिए स्ट्रेस जो है ये एक नमक की तरह होता है और पेपर की तरह होता है। पेपर का मतलब क्या होता है, काली मिर्च होता है। तो ये दोनों जीवन में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो विदाउट स्ट्रेस हमारे जीवन में मोटिवेशन नहीं आ सकता है। तो अगर जीवन को एक सर्टन डायरेक्शन में लेके जाना है तो उसके लिए हमें मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है। और मोटिवेशन किससे आता है, स्ट्रेस से आता है। तो विदाउट एनी स्ट्रेस लाइफ में इंडिविजुअल मोटिवेट नहीं हो सकता है। तो कोई भी अगर एक्टिविटी करना है हमें तो उसके लिए हमें स्ट्रेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे कि हमें मोटिवेशन आ सके। तो जिस तरह से हमारे खाने में जो नमक की मात्रा है वो अगर ज़्यादा हो जाती है तो टेस्ट ख़राब हो जाती है, उसी तरह से अगर हमारे जीवन में अगर स्ट्रेस बियॉन्ड ऑप्टिमल लेवल, मतलब कि जितना स्ट्रेस चाहिए उससे अगर ज़्यादा हो जाता है तो निगेटिव इफेक्ट करता है इंडिविजुअल के लाइफ में। तो उससे डे टू डे जो भी एक्टिविटी होती है वो अफेक्ट करती है। तो इसीलिए इंडिविजुअल के लाइफ में भी स्ट्रेस का एक्सपीरियंस एक ऑप्टिमल लेवल तक बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिससे कि अपने जीवन में जो भी कठिनाइयाँ आती है उसको वो आराम से पार कर सकता है और एक अच्छा जीवन जी सकता है। तो इसलिए स्ट्रेस का भी इम्पोर्टेंट जरूरी है एक सर्टन लेवल तक। तो कुछ इसके टाइप है स्ट्रेस के, जैसे कि सबसे पहला टाइप है यूस्ट्रेस। यूस्ट्रेस का मतलब ये होता है कि इसका यूस्ट्रेस का मतलब होता है गुड स्ट्रेस, अच्छा स्ट्रेस। अब ये अच्छा स्ट्रेस क्या होता है, देखिए अगर हमें कोई अच्छा काम करना है तो उसके लिए जो पॉजिटिव रिस्पॉन्स देंगे हम उस काम को करने के प्रति, उसी को मेनली यूट्रेस कहा गया है। यूट्रेस का मतलब होता है गुड स्ट्रेस, जैसे कि शादी करना या नए जॉब को करना है हमें, तो जो भी हमारा डिजायर स्ट्रेसस है उसके प्रति जो पॉजिटिव रिस्पॉन्स है that is nothing but the good stress. उसके बाद न्यूट्रेस क्या होता है, न्यूट्रेस होता है एक न्यूट्रल, मतलब कोई खराबी नहीं है और कोई अच्छाई भी नहीं है इसमें, ठीक है, मतलब किसी काम का भी नहीं है और उससे कोई खराबी नहीं है उस स्ट्रेस से, उसी को न्यूट्रेस कहा बोला गया। उसके बाद डिस्ट्रेस क्या होता है? डिस्ट्रेस होता है, देखिए ये ये थर्ड टाइप है कैटेगरी का, जिसमें मोस्टली जो लोग है, ठीक है, इसको कॉमनली यूज करते हैं। जैसे कि डिस्ट्रेस कब होता है? जब हमें ज़्यादा, मतलब ज़्यादा हमें कोई भी स्ट्रेस एक्सपीरियंस होता है तो उसको डिट्रेस कहा बोला गया है, ठीक है। हाई, वेरी हाई या वेरी लो जो भी स्ट्रेस पैदा होता है उसी को मेनली डिट्रेस कहा गया है। तो डिट्रेस जो है इसको इसको जो है लोग अलग-अलग तरीके से यूज भी करते हैं, लेकिन इसका जो प्रभाव है वो काफ़ी इंटेंस होता है और ये काफ़ी मतलब ये इसका जो प्रभाव है वो काफ़ी समय तक रहता है इस डिट्रेस का। तो इसीलिए ये जो डिट्रेस है ये मतलब थर्ड कैटेगरी हो जाती है। पहले तो यूट्रेस हो गया जो एक अच्छा स्ट्रेस है, न्यूट्रेस क्या हो गया कि जिसमें कोई भी खराबी नहीं है उस स्ट्रेस का और कोई भी अच्छाई भी नहीं है। फिर डिट्रेस क्या हो जाता है जिससे ये ज़्यादा मतलब हाई लेवल का एक, एक टाइप का स्ट्रेस हो जाता है। उसके बाद हाइपरट्रेस क्या होता है? हाइपरट्रेस एक्सेसिव, इससे भी ज़्यादा, डिट्रेस से भी ज़्यादा जो स्ट्रेस होता है उसको हाइपरट्रेस बोला गया है। और हाइपोस्ट्रेस क्या है? जिसमें इनसफिशिएंट स्टेट स्ट्रेस है, मतलब बहुत कम मात्रा में स्ट्रेस है, ठीक है, उसको हाइपोस्ट्रेस बोला गया। हाइपरट्रेस अधिक मात्रा में, एक्सेसिव मात्रा में, डिट्रेस से भी ज़्यादा हो गया, हो गया हाइपरट्रेस, और सबसे कम मात्रा में हाइपोस्ट्रेस, ये हो गया। तो ये हो गए टाइप स्ट्रेस के, जिसमें यूट्रेस, न्यूट्रेस, डिट्रेस, हाइपरट्रेस और हाइपोट्रेस। अब हम समझेंगे सिम्टम्स, क्या-क्या सिम्टम्स हो सकते हैं। देखिए सबसे पहले हम फिजिकल सिम्टम्स समझेंगे कि स्ट्रेस जब होता है तो क्या-क्या सिम्टम्स हमें दिखाई देते हैं। तो सबसे पहला चीज तो low level of energy, energy की कम मात्रा हमें शरीर में दिखाई देती है, स्टमक में खराबी दिखाई देती है, सर दर्द देता है, ठीक है, पेन, उसके बाद आ, जो चेस्ट है उसमें पेन शुरू हो जाता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है, स्लीप कम हो जाती है, उसके बाद जो माउथ है उसका ड्राइनेस शुरू हो जाता है, हम टेंशन एक्सपीरियंस करते हैं अपने मसल्स में। इस तरह से ये फिजिकल जो हमें, हमारा जो फिजिकल है उसमें हमें ये इस टाइप के सिम्टम्स हमें दिखाई देते हैं जब हमें स्ट्रेस होता है। इमोशनल सिम्टम्स क्या क्या है, जैसे कि फ्रस्ट्रेशन दिखाई देता है शरीर के ऊपर में, उसके बाद जल्दी से इरिटेट हो जाता है आदमी, उसके बाद जो भी ऐसे ऐसे लगता है कि वर्थ वर्थलेस कोई भी काम कर रहा है, इस टाइप की फीलिंग आ जाती है, डिप्रेस हो जाता है आदमी मेनली। इमोशनल सिम्टम्स ये है सभी जिससे कि हमें स्ट्रेस दिखाई देता है। फिर फिजियोलॉजिकल सिम्टम्स क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि हम अक्सर मतलब कॉन्स्टेंटली हम वरिंग करने लग जाते, चिंता करने लग जाते हैं। उसके बाद हम जो भी हमारे हम जो भी हमारे पास विचार आते हैं उसको अनुभव करना शुरू कर देते, प्रैक्टिकली उसको सोचना शुरू कर देते, हम अच्छे से फोकस नहीं कर पाते, जज नहीं कर पाते, जज करते लेकिन फिर पुअर जजमेंट कर देते हम लोग। इस टाइप से हम साइकोलॉजिकल मतलब बिहेव करना शुरू कर देते जब भी हमें स्ट्रेस होता है तब। बिहेवियर सिम्टम्स में क्या क्या आ सकते हैं, जैसे कि हमारा जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा कम पड़ मतलब लो हो जाता है। साथ ही साथ हम जो व्यसन जो व्यसनिक शब्द जो पदार्थ है, ठीक है, वो हम लेना शुरू कर देते। देन हम नर्वस हो जाते, पुअर टाइम मैनेजमेंट हो जाता है हमारा। उसके बाद हमारा जो भी एक्टिविटी है जैसे कि खाना हो गया, ये सब फास्ट हो जाता है, चलना हो गया, बोलना हो गया, ये सभी में काफ़ी ज़्यादा चेंज आ जाते हैं। तो ये है स्ट्रेस के सिम्टम्स। ये टैबुलर फॉर्म में यहाँ पे दिया गया है, फिजिकल, साइकोलॉजिकल, इमोशनल और बिहेवियर में क्या क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं। जैसे फिजिकल में रैपिड पल्स हो गए, इंक्रीज पर्सपिरेशंस हो गए, टेंशन हो जाती है आर्म्स में, उसके बाद अलग अलग हेडेक हो जाता है, ठीक है, माउथ ड्राई हो जाता है, ये सभी कोल्ड स्वीट, ये सभी हमने देख लिया। फिर साइकोलॉजिकल में अपसेट हमें फील होना शुरू हो जाता है, इरिट इरिटेट हो जाते हैं हम। उसके बाद हम अपना खुद का कॉन्फिडेंस लो हो जाता है हमारा, हम चिंता करने लग जाते हैं इस तरह से। उसके बाद इमोशनल में एंग्जाइटी फील होती है, डिप्रेशन आता है, हमें गुस्सा आ जाता है, गिल्टी फील करते हैं हम लोग, शेम फील करते हैं, सुसाइड करने की इच्छा होती है। ये सभी क्या है, इमोशनल सिम्टम्स है जिससे हमें स्ट्रेस दिखाई देता है। फिर बिहेवियर में क्या क्या चेंज होते हैं जब भी स्ट्रेस आता है तब, तो जैसे स्मोकिंग करना, मतलब जो चीज़ें नहीं करना है वो करना हम शुरू कर देते हैं, जैसे नर्वस हो जाते हैं हम, ठीक है, मेनली हम फिर पुअर टाइम मैनेजमेंट इस टाइप से, मतलब इनटॉक्सिक जो भी जो भी सब पदार्थ है वो लेना शुरू कर देते हैं, अल्कोहल लेना शुरू कर देते हैं हम, इस टाइप से स्मोकिंग करते हैं। ये सभी सिम्टम्स है स्ट्रेस के, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या देखा, सबसे पहले टाइप देखा स्ट्रेस के, जिसमें हमने यूट्रेस, न्यूट्रेस, डिट्रेस, हाइपरट्रेस, हाइपोट्रेस, उसके बाद सिम्टम्स फिजिकल, साइकोलॉजिकल, इमोशनल और बिहेवियर सिम्टम्स देखा। किस तरह से उत्पन्न होता है, क्या क्या इसके सोर्सेस है। तो देखिए हमने इसके स्ट्रेस के कॉन्सेप्ट और इसका नेचर इसके बारे में अच्छे से जान लिया है। अभी हम इसके सोर्सेस को समझ लेते हैं। तो सोर्सेस में क्या क्या हो सकता है, एक तो फ्रस्ट्रेशन हो सकता है, फ्रस्ट्रेशन के वजह से स्ट्रेस पैदा होता है, या कोई हमारा मोटिव है उसके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, या कोई प्रेशर है जिसके वजह से स्ट्रेस उत्पन्न हो रहा है। तो ये तीनों को अभी हम वन बाय वन समझेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे फ्रस्ट्रेशन। तो देखिए फ्रस्ट्रेशन क्या होता है मेनली, जब भी हमारा कोई गोल होता है तो उस गोल को अचीव करते वक्त कोई उसमें अड़थड़ा आ जाता है, ठीक है, कोई स्ट्रगल आ जाता है, कोई ऑब्स्टेकल आ जाता है, तो उसी को मेनली फ्रस्ट्रेशन बोला गया है। तो ये क्या क्या हो सकते हैं ऑब्स्टेकल, इन्वायरमेंटल ऑब्स्टेकल हो सकते हैं जिसके अंदर में फिजिकल और सोशल या कोई इंटरनल फैक्टर्स हो सकता है जिसमें पर्सनल लिमिटेशंस भी हो सकते हैं, या बायोलॉजिकल कंडीशन हो सकते हैं, साइकोलॉजिकल बैरियर्स हो सकते हैं, जिसके जरिए हमारी जो ज़रूरत है, हमारा जो मोटिव है या हमारा जो एफर्ट है उसमें उसमें क्या हो सके, बाधाएँ आती है। तो ये क्या है मेनली जिसके इससे इसके वजह से क्या होता है, फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न हो जाता है। तो हमारी जो ज़रूरत है, हमारा जो मोटिव है, हमारा जो एफर्ट है, ठीक है, इसको अचीव करने में ये सभी जो फैक्टर्स है, इन्वायरमेंटल ऑब्स्टेकल, फिजिकल, सोशल या जो भी इंटरनल फैक्टर्स हो गए जिसमें पर्सनल लिमिटेशन, बायोलॉजिकल कंडीशन, ये एज अ बैरियर आ जाते हैं, तो जिसके जरिए जिसके वजह से हमें फ्रस्ट्रेशन निर्माण हो जाता है। जैसे कि हमने ऊपर में एग्जांपल देखा रवि का, तो रवि काफ़ी मेहनत करता है अपने प्रमोशन को लेते हुए, लेकिन एट लास्ट क्या होता है, उसको प्रमोशन नहीं मिलता है, तो जिससे क्या हो जाता है, वो काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है। तो पहला चीज़ तो ये हो गया सोर्सेस में फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन के वजह से स्ट्रेस उत्पन्न होता है। अभी हम समझेंगे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ मोटिव, मतलब ये कि हमारा जो मोटिव है, हमारा जो उद्देश्य है, उसको अचीव करते वक्त क्या-क्या कॉन्फ्लिक्ट उत्पन्न होते हैं। तो इसके अंदर में मेनली हम चार टाइप के अलग-अलग टाइप में समझेंगे इसको। सबसे पहले हम अप्रोच अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट समझेंगे, उसके बाद avoidance avoidance conflict, then approach avoidance conflict, then double approach and avoidance conflict. तो देखिए अप्रोच अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट, इसमें आप ये भी समझ सकते हैं, इसको इस तरह से समझिए, पॉजिटिव पॉजिटिव कॉन्फ्लिक्ट, मतलब ये कि देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है इस इसके अंदर में कि दो सिमिलर जॉब है, ठीक है, एक ही टाइप के गोल है, सिमिलर गोल है। अब उसमें से आपको एक कोई एक चूज करना है, तो इस समय भी आप फ्रस्ट्रेट हो सकते हैं या स्ट्रेस उत्पन्न हो सकता है, ठीक है। तो ये हो गया कॉन्फ्लिक्ट ऑफ मोटिव, मतलब इसमें स्ट्रेस किस तरह से आपका उत्पन्न हो रहा है यही समझना है हमें। तो अप्रोच अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट में आपका स्ट्रेस उत्पन्न किस तरह से होता है, जब आपके पास दो सिमिलर ऑप्शन है। अब दो सिमिलर ऑप्शन में से आपको किसी एक को चूज करना है, ठीक है। तो इस समय में जैसे कि एग्जांपल दिया गया, अगर आपके पास सिमिलर जॉब है तो सिमिलर जॉब में से किसी एक जॉब को आपको सिलेक्ट करना है, तो इस समय आपका क्या होगा, आपको स्ट्रेस उत्पन्न हो सकता है, उसी को अप्रोच अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट बोला गया है। अब हम समझेंगे अवॉइडेंस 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 कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है, इसको आप बोल सकते हैं निगेटिव निगेटिव कॉन्फ्लिक्ट। इसमें क्या होता है, इसमें आपके पास दोनों निगेटिव ऑप्शन है, लेकिन आपको एक चूज करना है दोनों निगेटिव ऑप्शन में से। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दिया गया है, मान लीजिए आप क्या एक अनएम्प्लॉयड है और अनएम्प्लॉयड है, लेकिन आपको कोई जॉब मिल रहा है। अब वो जॉब इस तरह का है, एक तो वो जॉब क्या है, मेडिकोर जॉब है, मतलब आपको एक उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन आप अनएम्प्लॉयमेंट होने के वजह से उस जॉब को आपको सिलेक्ट करना है। या एक तो आपके पास दोनों ऑप्शन है, एक तो आप अनएम्प्लॉयमेंट रह सकते हैं, या जो आपको जॉब मिला है उसमें तो आपको इंटरेस्ट है ही नहीं, लेकिन आपको, आपको वो जॉब लेना है, ठीक है। तो एक तो आप अनएम्प्लॉयमेंट रहेंगे या उस जो जॉब आपको पसंद नहीं है फिर भी आप उस जॉब को लेंगे, तो दोनों निगेटिव है, लेकिन दोनों में से एक को आपको सिलेक्ट करना है, that is the avoidance avoidance conflict. अब हम समझेंगे अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट। इसमें आप इस तरह समझिए पॉजिटिव निगेटिव कॉन्फ्लिक्ट। अब इस केस में क्या होता है कि जैसे आपको तो आपका पॉजिटिव मतलब आपको जो जॉब चाहिए, जैसे कि मान लीजिए आपको कोई अब्रॉड में जॉब चाहिए, विदेश में जॉब चाहिए, तो आपको जॉब तो मिल गया, लेकिन निगेटिव क्या है उसके इस केस में कि आपको फैमिली से, अपने फैमिली से अलग रहना पड़ेगा, तो ये हो गया निगेटिव। तो इस तरह से दोनों में इस केस में क्या हो रहा है, आपके ऊपर स्ट्रेस उत्पन्न हो रहा है, मतलब इसी को क्या बोला गया, पॉजिटिव अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट बोला गया है। अब हम समझेंगे मल्टीपल अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट, मतलब ये कि यहाँ पे इस केस में क्या हो रहा है मेनली कि आपका, आपका जो चॉइस है वो कुछ और है और आपको आपके पेरेंट्स कोई और चॉइस सिलेक्ट करने के लिए बोल रहे हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट है जिसको म्यूजिक में इंटरेस्ट है, ठीक है, म्यूजिक में इंटरेस्ट है, लेकिन उसके जो पेरेंट्स है वो पेरेंट्स अनहैप्पी है इस ऑप्शन को लेते हुए, तो इस केस में उसके पेरेंट्स क्या बोलते हैं, तुम इंजीनियरिंग करो। और जब वो इंजीनियरिंग करने की कोशिश करता है तो इंजीनियरिंग सिलेक्ट करता है तो उसको इंजीनियरिंग में कोई इंटरेस्ट नहीं होता है। तो इस तरह से यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे उसकी जो इच्छा है वो पूरी नहीं हो पा रही है, लेकिन उसके पेरेंट्स की इच्छा हो रही है, ठीक है। तो इसी को बोला गया है मल्टीपल अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट। तो ये हो गए, ये एक, ये क्या हो गया, ये इस टाइप का एक सोर्स हो गया जिसके जरिए स्ट्रेस उत्पन्न हो रहा है। अब हम समझेंगे प्रेशर के बारे में। तो प्रेशर के वजह से किस तरह से मेनली जो स्ट्रेस है वो उत्पन्न होता है। तो प्रेशर में आपका इंटरनल प्रेशर भी हो सकता है या एक्सटर्नल प्रेशर भी हो सकता है, दोनों प्रेशर से आपका जो स्ट्रेस है वो उत्पन्न हो सकता है। अब एक्सटर्नल प्रेशर मतलब क्या है, बाहरी प्रेशर। अब बाहरी प्रेशर क्या क्या हो सकता है, कोई इन्वायरमेंटल डिमांड हो गई, ठीक है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई आपके ऊपर में, कोई ऑब्लिगेशंस हो गए जिसमें सोशल भी हो सकता है या कोई नेचुरल डिमांड हो सकती है आपके ऊपर में। तो ये हो गए एक्सटर्नल प्रेशर। इंटरनल प्रेशर में क्या हो सकता है, जो भी आपका मन चाहता है, उस चीज़ को अचीव करना, ठीक है, वो क्या हो गया आपका इंटरनल प्रेशर हो गया। जैसे कि मान लीजिए कोई एग्जाम है, उस एग्जाम में आपको पास हो रहा है, तो इस पास होने के लिए आपके पेरेंट्स जो है आपको प्रेशराइज कर रहे हैं, किस लिए, आपको उस एग्जाम को क्लियर करने के लिए। तो ये क्या हो गया आपका एक्सटर्नल प्रेशर हो गया, ठीक है। और जब वो चाइल्ड खुद से खुद से उस एग्जाम को क्लियर करने की इच्छा रखता है और इसके लिए वो स्टडी करता है, तो वो क्या हो गया, इंटरनल प्रेशर हो गया। तो इस तरह से प्रेशर में दो टाइप है, इंटरनल और इंटरनल और एक्सटर्नल प्रेशर, ठीक है। अब हम समझेंगे कुछ लाइफ इवेंट के बारे में जो मेनली एक स्पेसिफिक सोर्स है प्रेशर का। इसके अंदर में क्या-क्या आते हैं, देखिए इसके अंदर में अलग-अलग टाइप के प्रेशर हो सकते हैं, जैसे कि जैसे कि जैसे कि लव वन का डेथ हो जाना, या डाइवोर्स या सेपरेशन, या अपने जॉब को खोना, शादी होना, इस टाइप के अलग-अलग आपके लाइफ के कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स हो सकते हैं जिसके जरिए आपको प्रेशर उत्पन्न हो सकता है या हम बोल सकते हैं स्ट्रेस उत्पन्न हो सकता है। तो इसके अंदर में जैसे कि हैशी डेली हसल्स हो सकते हैं, जैसे कि आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम की कमी होना, वर्क का ओवरलोड होना, डेली रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये सभी आ गए आपके डेली रूटीन के जो भी स्ट्रेस उत्पन्न होता है उसमें। तो उसके बाद इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में भी हो सकता है, जैसे कि आपके इंटरपर्सनल रिलेशन में क्या-क्या हो सकता है, जैसे फैमिली के बीच में हो गया, वर्क वर्क में या पीयर ग्रुप में कोई कॉन्फ्लिक्ट उत्पन्न हो जाना। ये क्या है मेनली, ये स्ट्रेस को लीड करता है, स्ट्रेस को उत्पन्न करता है। उसके बाद कोई सोशल कंडीशन हो सकती है जिसके जरिए आपके आपको स्ट्रेस पैदा हो रहा है, मतलब ये सोशल कंडीशन के वजह से आपके इसमें स्ट्रेस निर्माण हो रहा है। जैसे कि मान लीजिए आ, कोई आप ऐसे ऐसे जगह पे रहते जहाँ पे ओवर क्राउडिंग है या डिस्क्रिमिनेशन होता है आपके साथ, या टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है, या मतलब उससे आपको दिक्कत हो रही है, पोल्यूशन हो रहा है, उस ऐसे एरिया में आप रहते हैं, तो कोई भी सोशल कंडीशन हो सकती है जिससे, या आज के समय में जैसे ग्लोबलाइजेशन, कंपटीशन का बढ़ना, ठीक है, सोशल प्रेशर जिसके वजह से काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, ये सभी क्या कर रहे हैं, इंडिविजुअल के ऊपर में निगेटिव इंपैक्ट डाल रहे हैं। अल्टीमेटली यह ये क्या कर रहे हैं, प्रेशर को उत्पन्न कर रहे हैं। तो ये हो गए अलग-अलग टाइप के सोर्सेस, ठीक है, किस चीज़ के सोर्सेस, प्रेशर के सोर्सेस, जिसमें हमने फ्रस्ट्रेशन के जरिए किस तरह से सोर्स, मतलब जो प्रेशर है, सॉरी जो स्ट्रेस है वो उत्पन्न होता है फ्रस्ट्रेशन के जरिए, जो हमारा मोटिव है उसको अचीव करने में प्रेशर हो गया, और एट लास्ट हमने कुछ स्पेसिफिक लाइफ के इवेंट देखे जिसके जरिए किसी भी इंडिविजुअल के जीवन में प्रेशर या हम बोल सकते हैं स्ट्रेस क्या होता है, उत्पन्न होता है।
अब हम समझेंगे मेजरमेंट ऑफ स्ट्रेस। तो स्ट्रेस को किस तरह से मेजर किया जा सकता है इसी को हम इसमें समझेंगे। देखिए सबसे पहले तो हम समझेंगे फिजियोलॉजिकल मेजर, मतलब ये कि हमारी जो फिजिकल एक्टिविटी हो सकती है उसको मेजर करते हुए हम स्ट्रेस को मेजर कर सकते हैं। अब उसके अंदर में क्या-क्या हो सकती है, जैसे कि ब्लड प्रेशर हो गया या पल्स रेट को बढ़ना हो गया, ब्रीदिंग रेट का बढ़ना हो गया, ये सभी क्या आती है, फिजिकल में आता है। तो इसको मेजर करने के लिए भी हमारे पास इंस्ट्रूमेंट है, मशीन है, जिसको मेजर करते हुए हम ये बता सकते हैं कि स्ट्रेस जो है ये बढ़ रहा है या घट रहा है। देन साइकोलॉजिकल टेस्ट है। साइकोलॉजिकल टेस्ट में हम मेनली जो हमारा बिहेवियर है, इंडिविजुअल का जो बिहेवियर है, उसको चेक करके, उसको मेजर करके हम ये बता सकते हैं कि उसको स्ट्रेस है या नहीं, या उसको कितना स्ट्रेस वो एक्सपीरियंस कर रहा है, ये हम बता सकते हैं। देन चेक लिस्ट में मेनली हम क्या करते हैं, जो भी लाइफ के मेजर इवेंट है उस वो ऐड करेंगे हम चेक लिस्ट के अंदर में। उसके बाद हम वो जो लाइफ के मेजर इवेंट है, जैसे कि मान लीजिए किसी नियर वन का डेथ होना, डाइवर्स, ट्रांसफर, इस टाइप से अलग-अलग जो मेजर इवेंट होते हैं इंडिविजुअल के, जिससे कि हम उसके लाइफ में कितना प्रेशर है, ठीक है, ये सभी चीज़ें हम जान सकते हैं इस चेक लिस्ट के जरिए। देन इंटरव्यू, देखिए इंटरव्यू में मेनली हम क्या करते हैं, उसका इन डेप्थ इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे क्या करते हैं, इंडिविजुअल के साथ फेस टू फेस बात करते हैं। तो ये जो इंटरव्यू है ये स्ट्रक्चर्ड भी हो सकता है, वेल प्लान भी हो सकता है, अनस्ट्रक्चर्ड भी हो सकता है या सेमी स्ट्रक्चर्ड भी हो सकता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इससे इंटरव्यू के जरिए हम काफ़ी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन को निकालते हैं, फिर उसको हम क्या करते हैं, मेजर करते हैं और इससे हम ये पता कर सकते हैं कि उसके जीवन में, मतलब इंडिविजुअल के जीवन में कितना स्ट्रेस है, ये हम जान सकते हैं इंटरव्यू के जरिए। तो ये है कुछ टूल्स जिसके माध्यम से हम स्ट्रेस को मेजर कर सकते हैं, ठीक है, इंडिविजुअल के लाइफ में। तो इस चैप्टर के अंदर में मेनली हम क्या-क्या पढ़े, सबसे पहले तो हम इस चैप्टर की स्टोरी, स्टोरी इस चैप्टर को हमने स्टोरी के साथ शुरुआत किया, ठीक है, जिसके अंदर में हमने नीरव के बारे में बात किया था। उसके बाद नीरव के बाद हमने रवि, ठीक है, रवि के, रवि के बाद हमने रवि का जॉब के प्रोफाइल के बारे में जाना था। उसके पहले हमने समायना के बारे में जाना, फिर इसमें हमने कॉन्सेप्ट के बारे में देखा कि स्ट्रेस होता क्या है, स्ट्रेस का क्या कॉन्सेप्ट है। उसके बाद नेचर, नेचर, नेचर जाना हमने स्ट्रेस का, जिसके अंदर में हम नेचर में क्या-क्या देखा, उसके टाइप देखा, देन उसके क्या-क्या सोर्सेस है ये जाना हमने, स्ट्रेस के क्या-क्या सोर्सेस होते हैं। उसके बाद हमने एट लास्ट जो भी मेजरिंग, किस तरह से हम स्ट्रेस को मेजर कर सकते हैं, इस तरह से हमने इस चैप्टर में हर एक चीज़ वो जानने की कोशिश किया जो स्ट्रेस के बारे में आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन होना जरूरी है। Okay, so that's all for this video. Thank you, bye bye.